आज Yummy Bake में बन रही है बहुत ही आसान और सरल रेसिपी, जो बच्चों की इतनी फेवरेट है कि एक बार में दो दो तीन तीन खा जाएँगे। जी हाँ, आज मैं बना रही हूँ cupcakes, सूजी के दो फ्लेवर के cupcakes, chocolate cup cake और वनीला टूटी फ्रूटी कप केक। आज हम बिना अवन बिना माइक्रोवेव के ये cupcakes कढ़ाई में बनाएँगे। आज मैं आपको cupcakes मोल्ड में और टी कप में दोनों में केक बनाकर दिखाऊंगी। झटपट बनने वाली रेसिपी है, 15 से 20 मिनट में कप केक बनकर रेडी हो जाएंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है, चलिए बनाना शुरू करते हैं। Hello friends, welcome to my channel yummy bake. कैसे हैं आप सब? आप सबको आसान और हेल्दी खाना सिखाना मेरा पैशन है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। cupcakes बनाने के लिए हम लेंगे बाउल। बाउल में डालेंगे एक कप फ्रेश दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए। मेज़रमेंट के लिए आप एक चाय वाला कप भी ले सकते हैं। साथ में डालेंगे एक कप चीनी। चीनी मैंने बिना पिसी ली है, अगर आप पिसी चीनी यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आज मैं कप केक की रेसिपी बहुत ही सिंपल तरीके से बता रही हूँ, पूरे परफेक्ट रेशो के साथ। अब हम विस्कर लेंगे और हैंड विस्कर से चीनी और दही को मिक्स करेंगे। इससे चीनी घुल जाएगी और दही भी स्मूथ हो जाएगा। लीजिए, चीनी घुल गई है। अब इस स्टेज पर हम डालेंगे एक कप दूध। दूध हमें रूम टेम्परेचर वाला लेना है, ना ज़्यादा ठंडा दूध लेना है, ना ज़्यादा गर्म दूध लेना है। दूध को सारा एक साथ नहीं डालेंगे, पहले आधा दूध डाल देंगे और आधा दूध बचा लेंगे। अगर ज़रूरत होगी तो ही बाकी बचा दूध डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे दो कप सूजी। पहले एक कप सूजी डालेंगे। एक कप सूजी को भी थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे ताकि इसमें गांठें ना पड़े। अच्छे से विस्कर से मिक्स करेंगे। अब दूसरी कप सूजी डाल देंगे और धीरे-धीरे करके डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। सूजी आप कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं, बारीक वाली या मोटी वाली। इससे केक में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपका केक बहुत ही बढ़िया बनेगा। सूजी के बने केक बहुत ही बढ़िया लगते हैं। पहले भी सूजी का टूटी फूटी केक इडली स्टैंड में बनाकर मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। आप सबको बहुत ही अच्छा लगा, आप सबने बहुत ही अप्रिशिएट किया, इसलिए नए तरीके से मैं सूजी का कप केक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैं आशा करती हूँ आपको ये केक भी बहुत ही बढ़िया लगेगा। लीजिए, सूजी को अच्छे से मिक्स कर लिया है, मगर बैटर अभी थोड़ा गाढ़ा है तो हम दो टेबल स्पून दूध और डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसी आ रही है। अब हम डालेंगे आधा कप वेजिटेबल ऑयल। अच्छे से सभी को मिक्स करेंगे। एक ही डायरेक्शन में हल्के हल्के हाथों से हमें मिक्स करना है।
देखिए, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली है, क्योंकि सूजी अभी फूलेगी, सभी चीज़ों को अब्जॉर्ब करेगी, तब हमारा बैटर गाढ़ा हो जाएगा। लगभग 10 से 15 मिनट के लिए इसे हम ढककर रखेंगे। जब तक हमारा बैटर सेट हो रहा है तब तक आगे की तैयारी करते हैं। अब इस कप केक को हम बनाएंगे कढ़ाई में। बहुत ही सिंपल तरीका है। कढ़ाई को रखेंगे गैस पर, गैस को ऑन करेंगे और फ्लेम को लो मीडियम रखेंगे। अब इसमें हम लगाएंगे एक स्टैंड। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप कटोरी भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमें नमक डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ्लेम को लो मीडियम करेंगे और इसको ढककर रखेंगे और 5 से 10 मिनट के लिए प्री हीट करेंगे। आज मैं कप केक बना रही हूँ तो मैं आपको मोल्ड कप में और चाय वाले कप में, दोनों कप में कप केक बनाकर दिखाऊंगी, जो बहुत ही आसानी से और जल्दी से बनेंगे। अब हम कप को ऑयल से ग्रीस करेंगे। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब हम अपने बैटर को चेक कर लेते हैं। लीजिए, सूजी बढ़िया से फूल गई है, बैटर गाढ़ा हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, आप देख सकते हैं। मैंने टोटल आधा कप दूध और 2 टेबल स्पून दूध एक्स्ट्रा लिया है। इस बैटर को बनाने में 1 कप दूध पूरा नहीं लगा है। अब हम डालेंगे बैटर में 1 टीस्पून वनीला एसेंस। इससे केक का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा और अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में डालेंगे 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे और हल्के हाथों से बैटर में मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे 1 टीस्पून सिरका। अगर आपके पास सिरका नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। सिरका डालने से केक खट्टा नहीं होगा, इससे केक जालीदार स्पंजी बनेगा। आज कप केक 2 फ्लेवर में बना रहे हैं, उसके लिए बैटर को 2 भागों में डिवाइड करेंगे। आधा बैटर अलग से निकाल लेंगे। जो बैटर अलग निकाला है उसका चॉकलेट कप केक बनाएंगे। उसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून कोको पाउडर, साथ में डालेंगे 1 टेबल स्पून चॉकलेट स्प्रिंकल्स। अगर आपके पास चॉकलेट चिप्स है तो आप वो भी डाल सकते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे। चलिए अब बैटर को कप्स में डालते हैं। पहले हम कप में सूजी का बैटर डालेंगे। कप को ऊपर तक नहीं भरना है, सिर्फ 3/4 कप तक ही भरेंगे, क्योंकि ये बेक होगा तो फूलेगा भी। अब दोनों टी कप को भी ऐसे ही भरेंगे। वनीला कप केक में ऊपर से टूटी फूटी डालेंगे। मेरे पास रेड कलर की टूटी फूटी थी, आप मल्टी कलर की टूटी फूटी भी डाल सकते हैं। लीजिए, कप केक तैयार है। बैटर को अच्छे से डाल दिया है। अब इसको बेक करेंगे। कढ़ाई को चेक करते हैं, कढ़ाई में से अच्छी हीट आ रही है। स्टैंड के ऊपर प्लेट रखेंगे और सभी कप्स को अच्छे से रखेंगे। कढ़ाई गर्म है, ध्यान से रखेंगे और कढ़ाई को 15 से 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर रखेंगे।
लगभग 15 से 20 मिनट हो गए हैं, हम चेक कर लेते हैं। वाओ, कितना सुंदर हमारे कप केक तैयार हुए हैं, वो भी कढ़ाई में। अब हम टूथपिक से चेक कर लेते हैं, टूथपिक क्लियर है। सॉफ्ट स्पंजी कप केक तैयार है। गैस को ऑफ करेंगे और इसको कढ़ाई से निकालकर ठंडा करेंगे। देखा आपने, आप कप मोल्ड में या चाय वाले कप में बहुत ही आसान तरीके से cupcakes बना सकते हैं। अब मैं आपको इसे निकाल कर दिखाती हूँ। इसको उल्टा करेंगे और टैप करेंगे और लीजिए कितना बढ़िया तरीके से निकल गया। आप देख सकते हैं केक कितना जालीदार स्पंजी बना है, मज़ा आ जाएगा इसे खाकर। अब केक को गार्निश करेंगे चॉकलेट सिरप से और स्प्रिंकल से। लीजिए तैयार है हमारा सॉफ्ट स्पंजी केक, वो भी घर पर बहुत आसान तरीके से। आप भी इस सूजी केक को घर पर बना के ट्राई करें। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देना। Thank you so much. जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।